नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Balaji astrology में। तो कन्या राशि वालों, अरे मूर्ख आपके घर को उजाड़ रही है आपकी यह तीन गलतियां। मित्रों, आज हो जाइए सावधान, अभी भी वक्त है और संभल जाइए, क्योंकि मित्रों जाने अनजाने में आप कुछ ऐसी गलतियां कर रहे हैं जिसकी वजह से आपका पूरा परिवार दुखी हो रहा है, पूरा परिवार रो रहा है। आज बहुत खास जानकारी हम आपको देंगे। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में तीन बार जय श्री महाकाल अवश्य ही लिख दीजिएगा। गीता में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि हे अर्जुन, हमारे जीवन में आधे दुख इस वजह से आते हैं कि हमने उन लोगों से उम्मीदें रखी जिनसे हमें नहीं रखनी चाहिए थी, और आधे दुख इस वजह से आते हैं कि हमने उन लोगों पर शक किया जिन पर हमें नहीं करना चाहिए था। यही वह गलतियां हैं जो हमारे घर की उजाड़ देती है। ये वो गलतियां हैं जो हम अपनों और परायों को पहचानने में कर जाते हैं और बाद में जीवन भर पछताते हैं, क्योंकि वह अपना फिर हमारा साथ कभी नहीं देता, हमसे नाराज हो जाता है। तो मित्रों, भगवान श्री कृष्ण का यह अनमोल विचार यदि आपको दिल को भाया हो तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक करें और कमेंट में जय श्री कृष्ण राधे राधे जरूर लिखें। जैसा कि भगवान श्री कृष्ण ने कहा, वैसे ही कुछ गलतियां आप भी अपने जीवन में कर रही हैं जिससे आपके घर में सुख शांति नहीं रहती है। दोस्तों, बहुत सारे लोगों की गलती होती है कि जब वे तनाव में आ जाते हैं, टेंशन में आ जाते हैं, तो बैठे-बैठे अपने नाखून चबाने लगते हैं। लेकिन ज्योतिषी में माना जाता है कि जो नाखून चबाने वाले लोग होते हैं उनका सूर्य कमजोर होता चला जाता है। ऐसे में उनके जीवन में दुर्भाग्य उत्पन्न हो जाता है, घर में लड़ाई झगड़ा होने लगता है, क्लेश उत्पन्न हो जाता है। तो अगर आपके अंदर भी यह आदत है तो अपनी इस आदत को तुरंत त्याग दीजिए। कब घर में बाहर आने पर या घर से बाहर जाने पर कपड़े कभी फेंक देते हैं, जूते चप्पल कहीं भी इधर उधर रख देते हैं, यानी ये लोग सलीके से एक निश्चित स्थान पर सब काम नहीं करते। ऐसे घर की खुशियों को आग लगाते हैं, अपने घर के तो को कमजोर करते हैं। ज्योतिष के जानकारों के अनुसार ऐसे लोगों का शनि कमजोर हो जाता है, जिसके कारण जिनका अच्छा रोजगार चल रहा था वह रोजगार भी धीरे धीरे उतार चढ़ाव देखने लगता है और कैरियर में भी तरह तरह की परेशानियां आ जाती हैं। इसलिए आप जो सामान की जगह जहां पर है उसे वहीं पर रखें, इतना ध्यान रखें। अब बहुत सारे लोगों की एक गलती और होती है कि वह पैरों को हिलाते रहते हैं। जहां पर भी वह बैठते हैं पैरों को हिलाने लग जाते हैं, लेकिन आपके घर की खुशियों को आग लगा सकती है आपकी यह एक आदत, क्योंकि लगातार पैरों को हिलाने की वजह से व्यक्ति का चंद्रमा कमजोर हो जाता है, जिसके चलते कोई ना कोई बात इनके मन में घूमती रहती है। ये मानसिक रूप से कमजोर हो जाते हैं, घर में कुछ भी बोलने लगते हैं और इनकी यही आदत घर की खुशियों को आग लगा देती है।
हमने तीन आदतें आपको बताई है। अगर आने वाले समय में ये तीन आदतें अपने जीवन से आपने हटा दी तो आपका दुर्भाग्य सौभाग्य में बदल जाएगा। तो मित्रों, ये समय आपके जीवन में कुछ महत्वपूर्ण बदलाव लाने का समय है। इस समय आपके जीवन में थोड़े बहुत उतार चढ़ाव चल रहे हैं। आपके प्रयासों का सही परिणाम आपको प्राप्त नहीं हो रहा है। लोग आपकी बातों से जल्दी से सहमत नहीं होते हैं। जरा जरा सी बातों पर आपकी बहस हो जाती है। आपको ऐसा लगता है जैसे कि पूरा संसार ही आपके खिलाफ हो चुका है और कोई भी आपका समर्थन करने नहीं वाला है। लेकिन मित्रों, आपको चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। ये केवल ग्रहों का फेर है, ग्रहों की चाल है। जल्दी ही सब कुछ बदलने जा रहा है और एक माता की, एक देवी की कृपा आपके ऊपर होने जा रही है। यदि आप संकेतों को सही पहचान लेंगे तो देवी की कृपा का आपको भरपूर लाभ प्राप्त होगा। हम आपको बताएंगे कि आपको कौन से ऐसे उपाय भी करने हैं जिससे आप देवी की संपूर्ण कृपा भी प्राप्त कर पाएंगे। तो मित्रों, यह समय आपको सावधान रहने के लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि इस समय आपको आपके अपने ही रिश्तों से जिन पर आप पूरा भरोसा करते हैं उनसे आपको धोखा मिल सकता है और इस समय आपको व्यापार में भी कोई बड़ी चोट मिल सकती है। लेकिन यह तभी होगा जब आप किसी पर अंधा विश्वास करेंगे। जी हां मित्रों, आप बहुत ही भावुक इंसान हैं। आप अपनी राशि के अनुसार अपने गुणों से प्रेरित रहते हैं और आप जल्दी भावनाओं में बह जाते हैं। अपनी गुप्त बातें भी भावनाओं में बहकर दूसरों को बताने लगते हैं और दूसरे लोग इसी बात का फायदा उठाते हैं और आपकी गुप्त बातों को जानकर आपके खिलाफ ही उपयोग करने लगते हैं। फिर आपको ऐसा लगता है जैसे कि आपको धोखा मिला है, लेकिन यह धोखा असल में आपने अपने आप को ही दिया है, क्योंकि आप समय रहते सतर्क नहीं हुए और आपने उन बातों को भी जाहिर कर दिया जिन्हें आपको छुपाना चाहिए था। दोस्तों, इस समय आपका पारिवारिक जीवन आनंदमय रहेगा। पारिवारिक माहौल आपका अच्छा रहेगा। जीवन साथी के साथ भी आपका समय बहुत अच्छा बीतेगा। दाम्पत्य जीवन भी आपका बहुत सुंदर रहेगा। लेकिन यदि आप हाथों में आए हुए अवसरों को लेकर लापरवाही बरतेंगे तो आपको बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। कारोबार में तो आपको लाभ हो रहा है, किसी प्रकार की कोई बड़ी परेशानी नहीं है। छोटी मोटी समस्याएं अवश्य हैं, लेकिन उनसे आप बड़ी आसानी से पार निकल जाते हैं। लेकिन कारोबार में लाभ के बावजूद भी आपका मन संतुष्ट नहीं रहेगा। आपको ऐसा लगेगा जैसे आपके जीवन में किसी प्रकार की कोई कमी है, किसी प्रकार की कोई निराशा है। जी हां मित्रों, मित्रों यदि आप किसी लत या किसी बुरी आदत से ग्रसित हैं, किसी प्रकार के व्यसन से ग्रसित हैं, तो आपको सावधान होने की आवश्यकता है, क्योंकि आपको उस बुरी आदत के दुष्परिणाम बहुत जल्दी देखने को मिलने वाले हैं। आपकी बहुत बड़ी हानि होने जा रही है।
जी हां मित्रों, इस समय आपको अपने शरीर में ऊर्जा की कमी का एहसास होगा और नींद भी आपको भरपूर मात्रा में नहीं आएगी। कुछ अनजाना सा डर, अनजाना सा भय आपको सताता रहेगा। आपको ऐसा लगेगा जैसे आपके जीवन में कुछ बुरा होने वाला है। हालांकि यह केवल एक ग्रहों की चाल का नतीजा मात्र है। ऐसा हकीकत में आपके साथ कुछ भी नहीं होने वाला है, बल्कि इसके उलट आपका समय बहुत अच्छा आने वाला है, जिसको यदि आप पहचान जाएंगे तो बहुत अच्छी तरह से यूज कर पाएंगे। जी हां मित्रों, दोस्तों, इस समय आपको किसी से ज्यादा अपेक्षा रखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप जितना लोगों पर भरोसा करके अपने कार्य को करेंगे उतना ही आप असफल होंगे। लोग आपके भरोसे को तोड़ेंगे, तो जितना हो सके उतना अपने कार्य की जिम्मेदारी आप स्वयं उठाएं और अपनी ताकत से अपने कार्य को करने की कोशिश करें। जी हां मित्रों, इस समय आपको अपनी दिनचर्या को भी नियमित करने की आवश्यकता रहेगी, वरना आप किसी छोटे मोटे रोग से पीड़ित बनी ही रहेंगे। आपके जीवन में आपको शारीरिक कष्ट प्राप्त होता ही रहेगा, जो कि आपकी सफलता प्राप्ति में बहुत बड़ा बाधक बनेगा। जी हां मित्रों, आपको अपने कार्यक्षेत्र पर भी थोड़ी सी कठिनाई का एहसास अवश्य होगा। कार्य का थोड़ा बहुत दबाव भी महसूस होगा, लेकिन यह सब आप बड़े आराम से सहन कर लेते हैं। आप बहुत ही मेहनती इंसान हैं, लेकिन इन सब की वजह से आपको शारीरिक थकान का एहसास भी रहेगा। दोस्तों, इस समय आपको अपने विचारों के विस्तार को कम नहीं करना चाहिए, यानी कि अपने विचार जितने हो सके उतने खुले रखें और बड़े से बड़े कदम उठाने की तैयारी करें, क्योंकि अब आपको सफल होने का समय आ रहा है। जी हां मित्रों, और दूसरों की बजाय आप स्वयं के निर्णय पर भरोसा करें और अपना स्वयं का निर्माण करें। दूसरों पर आप बिल्कुल भी ध्यान न दें। लोग क्या कह रहे हैं, इन सब बातों से आपको कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि लोगों के बारे में आप जब भी सुनेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि जैसे लोग आपके बारे में ही बातें करते हैं और आपकी पीठ के पीछे आपकी बुराइयां होती हैं, जिनसे आपका मन खराब हो जाएगा। तो आपको इन सब बातों पर ध्यान नहीं देना है, आपको केवल अपने कार्य पर ध्यान देना है। आपको पेट से संबंधित रोग इस समय परेशान कर सकते हैं। आपको गरिष्ठ भोजन नहीं लेना है और यदि आप योग, प्राणायाम और कसरत वगैरह से जुड़ जाएंगे तो आपको शारीरिक कष्ट भी प्राप्त नहीं होंगे। जी हां मित्रों, आपको कसरत करना बहुत अनिवार्य रहेगा। दोस्तों, सबसे बड़ी बात यह रहेगी कि इस समय आपको आत्मनिरीक्षण करने की आवश्यकता रहेगी। जितना हो सके आप अपने स्वयं के निर्णयों के बारे में विस्तार से विचार करें, तभी आप कोई बड़ा कदम उठाएं। बिना सोचे समझे कोई भी निर्णय न ले लें। जी हां मित्रों, आपको जीवन साथी की सलाह पर भी ध्यान देने की आवश्यकता रहेगी। आपके लिए जीवन साथी बहुत शुभ फलदायी है। उनके द्वारा दी गई सलाह आपको जरूर लाभ में सिद्ध होगी और आपको सफल बनाएगी।
जी हां मित्रों, इस समय राजनीति से जुड़े हुए लोगों को महत्वपूर्ण कार्यभार मिल सकती है। जी हां मित्रों, व्यापार में भी इस समय आपको पार्टनर से बगैर करनी पड़ सकती है, जो कि आपके व्यापार को बढ़ाएगी और आपके जीवन में एक नया मुकाम आपको दिलवाएगी। जी हां मित्रों, इस समय आपको दिखावा किसी प्रकार का नहीं करना है, क्योंकि दिखावे के चक्कर में आप अपना नुकसान करवा बैठेंगे। फिजूल खर्ची भी आपको नहीं करनी है, फिजूल खर्ची की वजह से भी आप अपना बजट खराब कर बैठेंगे। जी हां मित्रों, इस समय आपको अपने परिवारजनों के साथ बैठना चाहिए, वहीं से आपको सकारात्मक ऊर्जा प्राप्त होगी और अपने माता पिता के साथ बैठना चाहिए, उनकी सेवा करनी चाहिए, जिससे आपके ग्रहों की चाल आपके पक्ष में होगी और आपके लिए शुभ फलदायी होगी। मित्रों, अब हम बात करेंगे कि वे कौन सी देवी हैं जो आपके ऊपर कृपा बरसाने वाली हैं, और आपने यदि अपनी गलतियों को नहीं सुधारा तो आप उनकी कृपा से वंचित रह जाएंगे। जी हां मित्रों, मैं आपको बता दूं कि आपके ऊपर मां भद्रकाली की भरपूर कृपा होने जा रही है। आपके जीवन में ग्रहों की चाल कुछ इस प्रकार होने जा रही है कि मां भद्रकाली आपके ऊपर संपूर्ण कृपा बरसाने वाली हैं, स्वयं आपके जीवन में प्रवेश करने जा रही हैं। आपको यकीन करना होगा कि मां भद्रकाली की कृपा आपके जीवन में आ रही है, लेकिन आपको कौन सी गलतियां हैं जो नहीं दोहरानी है। तो मित्रों, मैं आपको बता दूं कि आपको किसी भी प्रकार का व्यसन अपने जीवन से त्याग देना होगा, क्योंकि माता को यदि आप अपने जीवन में चाहते हैं, उनकी कृपा को चाहते हैं, तो आपको किसी प्रकार का व्यसन नहीं करना होगा, यानी जुआ, शराब या किसी प्रकार की और गलत गतिविधि में आपको शामिल नहीं होना होगा। जी हां मित्रों, आपको किसी भी प्रकार का गलत भोजन नहीं करना होगा, तामसिक भोजन नहीं करना होगा। आपको जितना हो सके उतना सात्विक सादा भोजन करना होगा, जिससे आपको माता की भरपूर कृपा प्राप्त होगी। जी हां मित्रों, और अगर हो सके तो अपने घर में माता की एक छोटी फोटो या फिर एक मूर्ति लाकर माता की स्थापना करें और उनकी पूजा आराधना शुरू करें। इससे भी आपको बहुत अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। अब दोस्तों, बात करेंगे आने वाली तीन दिनों की। यहां तक वीडियो अगर देख ली है तो अंत तक देखते रहे, आपके सारे बिगड़े काम बनेंगे। इन तीन दिनों में अब ग्रह गोचर का आपकी राशि पर क्या प्रभाव आएगा उस बारे में बात कर लेते हैं। जब भी आप बातचीत कर रहे हैं किसी से तो संयमित रह करके बातचीत करिए। अपने राज बाहर नहीं निकालने हैं और लोगों को अपने घर की बातें नहीं बतानी है। नौकरी में अफसरों का सहयोग आपको मिलेगा, लेकिन जो सीनियर आपके हैं, जो उच्च अधिकारी हैं, वो कहीं ना कहीं आपकी परीक्षा लेने वाले हैं। तो अपने हर काम ईमानदारी के साथ करिएगा, अपने हर काम को आनंद के साथ करिएगा।
आपका जो रहन सहन है थोड़ा अव्यवस्थित होने वाला है, तो हमें पानी के समान बनना है। पानी जिस पात्र में होता है उसी का आकार ले लेता है, जिस चीज में मिलता है उसी का रंग ले लेता है। जीवन में भी यही सब कुछ होता है। परिवर्तन प्रकृति का नियम है। अगर सुख के दिन चल रहे हैं तो दुख के दिन भी आएंगे, और अगर बहुत ज्यादा दुख हो चुका है तो अब सुख आने वाला है। हमें हर परिस्थिति में खुद को ढालना सीखना होगा, वरना हम हमेशा दुखी ही रहेंगे। परिवार का साथ आपको मिलेगा। किसी मित्र के सहयोग से नौकरी के अवसर उत्पन्न होंगे, लेकिन कोई न कोई अज्ञात भय आपको सताता रहेगा। अज्ञात भय किस प्रकार के होते हैं, जरा गौर फरमाइएगा। कई बार हम इस बात की चिंता करते हैं कि हमारा परीक्षा परिणाम कहीं बेकार ना आ जाए। हमने मेहनत बहुत सारी की है और उस मेहनत पर हमने अच्छा कुछ लिखा भी है, लेकिन फिर भी अज्ञात भय यूं ही परेशान करता है। कई बार जिंदगी में कुछ महत्वपूर्ण काम करने होते हैं तो भय उत्पन्न हो जाता है कि काम में कर पाऊंगा या नहीं। तो इस तरह के अज्ञात भय जिनके कोई अते पते नहीं है, संभावना ही नहीं है कि ऐसा होगा, उनसे हमें नहीं डरना है। हमें बेवजह बेझिझक अपने हर काम को अंजाम तक पहुंचाना है। भगवान आपके साथ है, वह आपकी हर संभव मदद करेंगे। इन 24 घंटों में आपको क्या सावधानी बरतनी है उस बारे में बात कर लेते हैं। आप जीवन साथी का बहुत अच्छा सहयोग आपके पास है, तो अपने इस सौभाग्य का फायदा उठाइए। कहने का मतलब है उनकी सलाह लीजिए, उनकी सलाह मानिए, क्योंकि एक सफल इंसान के पीछे एक महिला का हाथ होता है और आपकी जीवन संगिनी इसका प्रत्यक्ष उदाहरण है। उन्हें कम मत कीजिएगा। यत्र नारी पूज्यन्ते तत्र देवता रमणते। ये सोच करके अपने घर की बहू बेटियों का सम्मान जरूर करना है, उन्हें बोझ नहीं समझना है, उन पर अत्याचार नहीं करना है, वरना माता लक्ष्मी आपसे रुष्ट हो जाएगी। माता लक्ष्मी को घर बुलाने का, स्थायी निवास करने का एक ही फॉर्मूला है, वह है घर की बहू बेटियों का सम्मान करना। आप अपने स्वरुचि भोज कर पाएंगे, स्वादिष्ट खान पान आपको मिलेगा और जब अच्छा खाना खाएंगे तो आपका मूड भी बहुत अच्छा हो जाएगा। लेकिन कोई मनहूस इंसान जो हर बार नकारात्मक बात ही करता है, वह आकर पुनः आपका मूड बिगाड़ देगा, तो आपको खुद को हौसला देना है, भरोसा रखना है कि आगे कुछ गलत नहीं होने वाला। नौकरी में परिवर्तन के योग इस दौरान बन रहे हैं। कार्य क्षेत्र में अनुकूल परिस्थितियां निर्मित हो रही हैं। वाणी में कठोरता का प्रभाव रहेगा। नकारात्मक ग्रह, आपके मुंह से कुछ ऐसे शब्द निकल आएंगे जो आप नहीं कहना चाहेंगे, लेकिन फिर भी ग्रहों का प्रभाव ऐसा रहेगा कि वह शब्द सामने वाले के हृदय को छलनी छलनी कर सकते हैं, तो थोड़ा संभल कर रहिए। कई हमारी गलतियां हमारे ही घर की खुशियों को आग न लगा दे, इसलिए आत्मसंयत रहिए। व्यर्थ के क्रोध से बचिए और अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य का पूरी तरह से ध्यान रखिए। लेखन भी और बौद्धिक कार्यों में आपकी व्यस्तता बढ़ने वाली है।
परिवार के साथ धार्मिक स्थान की यात्रा का प्रोग्राम बन सकता है। आत्मविश्वास तो ठीक ठाक है, लेकिन मन पता नहीं क्यों अशांत है। आपके मन में तरह तरह के विचार आ रहे हैं। अतीत की कुछ उलझने और भविष्य की कुछ चिंताएं आपको परेशान कर रही हैं। आपको इन दोनों को छोड़कर अपने वर्तमान पर ध्यान देने की जरूरत है, क्योंकि ग्रह सितारे अभी आपको बना देंगे और आपका काम है मौके का फायदा उठाना। कुछ कठिनाइयां आ सकती हैं, लेकिन धीरे धीरे भगवान की मदद से, अपनों की मदद से आपको दिशा जरूर मिल जाएगी। किसी संपत्ति से आय के साधन बनेंगे। बहुत बढ़िया बात है। आलस्य की अधिकता रहेगी, लेकिन आलस्य को दूर करना होगा, वरना ये आपकी बनी बनाई छवि को बिगाड़ कर रख देगा। लोग आपको आलसी कहने लगेंगे। उससे पहले मेहनती बन जाइए, क्योंकि आपके हार्डवर्क का डंका चारों ओर बजना चाहिए। अब हम आपको शुक्रवार के दो तीन उपाय बताएंगे, सरल और साधारण, जिसे आपको बड़े ही ध्यान से सुनना है, समझना है और करना है। जरा पहला उपाय सुनिएगा। आपको शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी को एक नारियल चढ़ाना है, पूजा कर लेनी है और पूजा के बाद इस नारियल को किसी चमकीले कपड़े में लपेट करके अपनी तिजोरी में रख लेना है। बस इतना सा उपाय आपने कर लिया तो घर में धन वृद्धि होने लगेगी। माता लक्ष्मी के समक्ष आप एक सरसों के तेल का दीपक जरूर जलाएं और दीपक जब बुझ जाता है तो बचा हुआ तेल अगले दिन यानी शनिवार के दिन पीपल के पेड़ पर चढ़ा दीजिए। इससे आपके घर के सभी दुख दूर होंगे। बुधवार का दिन भगवान गणेश को समर्पित है। भगवान गणेश को विघ्नहर्ता कहा जाता है, इसलिए इस दिन आप कुछ आसान उपाय करके अपने जीवन में सुख समृद्धि लेकर आ सकते हैं। इस दिन आप कारोबार व करियर में तरक्की के लिए कुछ उपाय कर सकते हैं। ये उपाय बेहद सरल हैं और इन्हें आसानी से किया जा सकता है। आइए जानें इन उपायों के बारे में। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार बुधवार के दिन मां दुर्गा का ध्यान करते हुए दुर्गा सप्तशती का पाठ करना चाहिए। ऐसा करने से जीवन में किसी तरह का अनिष्ट नहीं होता है और परिवार में सुख शांति बनी रहती है। बताया जाता है कि बुधवार के दिन दुर्गा सप्तशती का पाठ करने से उस पाठ का पुण्यफल एक लाख पाठ के बराबर होता है। बुधवार के दिन हरी मूंग की दाल का दान करना चाहिए। साथ ही इस दिन परिवार के साथ हरी मूंग की दाल का सेवन करना भी लाभकारी माना जाता है। ऐसा करने से कुंडली में बुध की स्थिति मजबूत होती है और भगवान गणेश व लक्ष्मी की भी कृपा बनी रहती है। बुधवार के दिन शिवलिंग पर भी हरी मूंग अर्पित कर सकते हैं। दोस्तों, एक उपाय और सुन लो। हर बुधवार को भगवान गणेश को शमी पत्ता और दुर्वा अर्पित करना चाहिए। अगर शमी के पत्ता नहीं मिल रहा है तो दूर्वा अर्पित कर सकते हैं। दूर्वा चढ़ाने से पहले ध्यान रखें कि 21 दूर्वा की एक गांठ बनाई जाती है और इस तरह 21 दूर्वा की गांठें गणेश जी के मस्तक पर चढ़ाई जाती हैं। दूर्वा अर्पित करने से भगवान गणेश शीघ्र प्रसन्न होते हैं और कई सांसारिक कामनाएं पूरी होती हैं। अपने गुस्से और आवेश पर काबू रखना बहुत जरूरी है। कभी-कभी आपके इस स्वभाव की वजह से घर के सदस्य परेशान भी हो सकते हैं। युवाओं को अनुशासित होना जरूरी है। अनावश्यक खर्चों पर काबू पाए, अन्यथा बजट गड़बड़ा जाएगा। आइए एक छोटा सी ज्ञानवर्धक कहानी हम आपको बताते हैं। एक वृद्ध संत ने अपनी अंतिम घड़ी नजदीक देख अपने पास बुलाया और कहा, मैं तुम्हें चार कीमती रत्न दे रहा हूं। पूरी जिंदगी इनकी सहायता से अपना जीवन आनंदमय तथा श्रेष्ठ बनाओगे। पहला रत्न, माफी। तुम्हें कोई कुछ भी कहे, तुम उसकी बात को कभी अपने मन में न बिठाना और ना ही उसके लिए कभी प्रतिकार की भावना मन में रखना, बल्कि उसे माफ कर देना। दूसरा रत्न, भूल जाना। अपने द्वारा दूसरों के प्रति किए गए उपकार को भूल जाना, कभी भी किए उपकार का प्रतिलाभ मिलने की उम्मीद न रखना। तीसरा रत्न, विश्वास। हमेशा अपनी मेहनत और उस परमपिता परमात्मा पर अटूट विश्वास रखना, क्योंकि हम कुछ नहीं कर सकते जब तक उस सृष्टि नियंता के विधान में नहीं लिखा होगा। परमात्मा पर किया विश्वास ही तुम्हें जीवन के हर संकट से बचा पाएगा और सफल करेगा। चौथा रत्न, वैराग्य। हमेशा यह याद रखना कि जब हमारा जन्म हुआ है तो निश्चित ही हमें एक दिन मरना ही है, इसलिए किसी के लिए अपने मन में लोभ मोह न रखना। मेरे बच्चों, जब तक तुम ये चार रत्न अपने पास संभाल कर रखोगे, तुम खुश और प्रसन्न रहोगे। आपके लिए आज का दिन बढ़िया रहेगा। आप अपने परिवार पर पूरा ध्यान देंगे, परिवार की गतिविधियों में शामिल होंगे और काम के सिलसिले में आपको अच्छे नतीजे हासिल होंगे। आपकी मेहनत रंग लाएगी। शादीशुदा लोगों का दाम्पत्य जीवन प्रेम पूर्ण रहेगा। परिवार के कामों में दोनों मिलकर जिम्मेदारी संभालेंगे। आपकी इनकम सामान्य रहेगी। प्रेम जीवन बिता रहे लोगों को आज अपने प्रिय का नया रूप देखने को मिलेगा, जो आपको पसंद आएगा। शादीशुदा लोगों को अपने गृहस्थ जीवन का सुख मिलेगा। जीवन साथी के साथ, परिवार वालों के साथ समय बिताएंगे। प्रेम जीवन भी काफी अच्छा रहेगा।